आज आपको जो सुंदर पहाड़ी दिख रही है वही है नील पर्वत। इसी पर्वत पर माँ चंडी देवी विराजमान है। पर आज हम आपको इस पहाड़ी के रक्षक देवता माने जाने वाले nileshwar mahadev के दर्शन करवाएंगे, तो हमारे साथ एंड तक बने रहिए। nileshwar mahadev तक पहुंचने के लिए आप किसी भी व्हीकल में आ सकते हैं। चंडी देवी से ये मंदिर सिर्फ एक किलोमीटर की दूरी पर है। अगर आप चाहें तो यहाँ पैदल भी आ सकते हैं। रास्ता बहुत अच्छा और कम चढ़ाई करने वाला है। मंदिर परिसर में आते ही मन को अलग से शांति प्राप्त होती है। मंदिर के आसपास ही बेदाग प्राकृतिक सौंदर्यता आपको haridwar को देखने का नया दृष्टिकोण देगी। यहाँ पर तरह-तरह के फलदार वृक्ष हैं, पर इन पेड़ों पर लगने वाले फलों को तोड़ा नहीं जाता है। फल पककर जब नीचे गिरते हैं तब उनको भोलेनाथ को अर्पित करके प्रसाद के रूप में श्रद्धालुओं को दिया जाता है। अगर आप चंडी देवी आ रहे हैं तो कुछ समय के लिए ही सही, पर nileshwar mahadev ज़रूर आइए। यह मंदिर शैव संप्रदाय के लिए बहुत महत्व रखता है। कहा जाता है कि भगवान शिव और माता पार्वती का विवाह दुनिया के सबसे ऊंचे मंदिर त्रियुगी नारायण में हुआ था। लग्न स्थल पर पहुंचने से पहले भगवान शिव और बाकी बाराती कुछ समय के लिए यहाँ रुके थे। शादी के बाद भगवान शिव और माता पार्वती ने कई सालों तक यहाँ वास किया था। आज भी यहाँ जो भक्त सच्चे मन से आते हैं उनको भोलेनाथ का यही होने का आभास होता है। यहाँ का जो शिवलिंग है वो स्वयंभू है, यानी कि इसे कोई मनुष्य ने स्थापित नहीं किया है। इस उत्तराभिमुख शिवलिंग का वर्णन शिव पुराण में भी मिलता है। इस पवित्र श्रावण मास के अवसर पर nileshwar mahadev का दर्शन कर आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।